So hey guys welcome back to our own YouTube channel CivilTechnical. और दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में एस्टिमेशन पे बात करने वाले हैं 100 गज यानी कि 900 square feet. मैं बता दूंगा आपको अभी कि गज को कैसे square feet में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो एक हमारे सब्सक्राइबर हैं जिनका नाम है फैज़ खान, तो उन्होंने मुझे एक कल कमेंट करके बोला कि सर प्लीज़ उनका एक प्लॉट है जो कि 100 गज का है और उन्हें जी प्लस वन यानी ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर दोनों के लिए कंबाइंड चाहिए एस्टिमेशन कभी करंट में। तो इसमें मैं कंप्लीट एस्टिमेशन बताऊंगा ए टू जेड, मतलब कि सॉइल की फुटिंग एक्सकेवेशन से लेकर window installation, wall putty, paint including each and everything कि आपको 2024 में लेबर प्लस मटेरियल कॉस्ट क्या लगने वाला है अगर आप 100 गज 100 गज का मकान बनवाते हो तो इन द ईयर 2024। और फिर से मैं बताता हूँ यहाँ पे जी प्लस वन रहने वाला है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe कीजिए, बेल Icon का जरूर से प्रेस कीजिए, इससे आपको हमारे लेटेस्ट अपडेट हमेशा से पहले मिलते रहेंगे। तो वीडियो कंटिन्यू करने से पहले एक चीज़ आपको समझना होगा कि ये यहाँ पे देखो बहुत लोगों का रहता है ना कि 500 गज, 400 गज, 200 गज, तो हम लोगों को ये नहीं समझ आता वो कितने square feet का होगा, इसका कन्वर्जन कितना होता है, मतलब एक गज कितना square feet होता है। तो मैं आपको बता देता हूँ, एक गज होता है दोस्तों 9 square feet, ठीक है, यानी कि ये 100 गज था, जिसको अगर कन्वर्ट कर देते तो वो हो जाता है 900 square feet, ठीक है, जैसे कि हम बोला कि 900 square feet. अब ये जो प्लान होने वाला है वो जी प्लस वन पे होगा, ठीक है, ग्राउंड फ्लोर के लिए भी और मतलब ग्राउंड फ्लोर भी बनेगा और फर्स्ट फ्लोर भी इसमें इंक्लूड है, ठीक है। अभी देखिए किस तरीके से एस्टिमेशन को निकालना, बहुत ध्यान से देखिएगा, इससे आप भी आप सीख सकते हो कि अपने घर के लिए कैसे एस्टिमेशन निकाला जाता है। सबसे पहले फुटिंग एक्सकेवेशन, ठीक है, तो फुटिंग एक्सकेवेशन के लिए जो आपको जानना होगा, जो कंसिडर करना होगा वो करना होगा सबसे पहले तो फुटिंग का डायमेंशन, ठीक है, और कॉलम का नंबर, मतलब कितने फुटिंग्स आप वहां पे प्रोवाइड करने वाले हो। तो डायमेंशन मैं बता दूं, मैं 5 फीट बाई 5 फीट, ठीक है, ये भी 5 फीट रहेगा, ये भी 5 फीट रहेगा, और जो डेप्थ आप प्रोवाइड करोगे फुटिंग के लिए वो भी 5 फीट, यानी कि 5 फीट बाई 5 फीट बाई 5 फीट। इससे ये बेनिफिट होता है दोस्तों कि फ्यूचर में जब भी, भी आपको, अगर आप सिंपल सिर्फ जी प्लस वन तक ही जाने वाले, उसके ऊपर जाओगे ही नहीं, तो 4 फीट भी आप कर सकते हो। अगर उसकी बेयरिंग कैपेसिटी अगर वहाँ पे अच्छी है तो 4 फीट में भी कोई दिक्कत नहीं है, 4 फीट बाई 4 फीट ये डायमेंशन रहेगा, उसकी डेप्थ भी 4 फीट रहने वाली है। बट अगर क्या है कि फ्यूचर में और ऊपर जाना है, ठीक है, और ऊपर तल्ला आप बना सकते हो, अभी बजट नहीं है, लेकिन बाद में एक फ्लोर दो फ्लोर और जाओगे तो बेटर है दोस्तों, फार बेटर है कि 5 फीट बाई 5 फीट होना चाहिए, डेप्थ भी 5 फीट होना चाहिए। अदरवाइज जब भी जी प्लस वन से ऊपर अगर जाओ तो एक इंजीनियर को ज़रूर हायर करो, क्योंकि ये जो डेप्थ ऑफ द फाउंडेशन और जो डायमेंशन होता है वो टोटली डिपेंड करता है कि वहाँ पे जो मिट्टी है जिस पे आपकी फुटिंग आने वाली है उसकी बियरिंग कैपेसिटी अच्छी है ही भी या नहीं, और उसके बाद जो टोटल घर का जो लोड है, जो स्ट्रक्चर का लोड है, उसके हिसाब से ये डायमेंशन डिफाइंड किया जाता है। अदरवाइज तो मैं यहाँ पे पकड़ लेता हूँ कि हमारा फुटिंग का जो साइज है वो 5 फीट बाय 5 फीट है, डेप्थ भी 5 फीट है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जैसे कि ये 900 square feet है ना, तो यहाँ पे जो कंसिडर है आपको मोटा मोटी मतलब ऑन एन एवरेज 12 कॉलम तो प्रोवाइड करना ही पड़ेगा, ठीक है। बाकी ये आपके जो आर्किटेक्ट होंगे वो एक दो कॉलम ज़्यादा या कम कर सकते हैं, अदरवाइज 12 कॉलम लग जाएगा। तो मैं 12 कॉलम के हिसाब से बात करने वाला, ठीक है। तो अब क्या है कि फुटिंग के लिए एक्सकवेशन करना होगा। अभी देखो ये क्वांटिटी कैसे निकलता है, ठीक है, आप भी निकाल सकते हो। सबसे पहले आपको क्या करना है, जो फुटिंग का डायमेंशन है ना उसको गुना कर दो, फाइव इंटू फाइव इंटू, उसमें डेप्थ भी गुना कर दो, ठीक है। तो ये मेरे एक कॉलम के लिए ये निकल कर आ गया एक्सकवेशन क्वांटिटी, ठीक है। अभी इसको क्या करना है कि हमको 12 का चाहिए होगा, ठीक है, तो इंटू ट्वेल्व कर दो, तो देखो 1500 सी एफ टी आपको मिट्टी वहाँ पे कोड़वाना है। अभी ये जो काम होता है ना, ये बेस्ट होता है कि आप ठीका में दे दो, ठीक है। तो ठीका में क्या रेट चल रहा है, 10 रुपया पर सी एफ टी के हिसाब से कॉस्ट पड़ता है, ठीक है। हर सी एफ टी के लिए एक्सकवेशन जो कॉस्ट अभी चल रहा है 8 9 10 चल रहा है, मैं एवरेज मैक्सिमम अमाउंट लेके चलता हूँ कि 10 चल रहा है, ठीक है। तो टोटल कितना हो जाएगा, इंटू टेन, ये हो जाएगा आपका पंद्रह हज़ार रुपये। पंद्रह हज़ार के लिए आपको क्या होगा, कॉलम के लिए, फुटिंग के लिए जो एक्सकवेशन करवाना होता है वो आपका पंद्रह हज़ार के रुपये के आसपास में लगेगा। उसके बाद आता है दोस्तों सॉइल फिलिंग। देखो सॉइल फिलिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसीजर है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है घर बनाने में। ये होता है आपका रोड लेवल। अभी आपका जहां पे भी प्लॉट है, you have to make sure कि उसका रोड लेवल से आपका प्लॉट कितने हाइट या कितने डाउन पे। अगर हाइट पे देखो, हाइट पे कितना होना चाहिए मैं आपको बता देता हूँ। मैं ये बोलता हूँ कि 3 फीट कम से कम रोड लेवल से आपके घर का जो प्लिंथ लेवल होगा या आपके प्लिंथ लेवल होगा वो कम से कम 3 फीट के हाइट पे तो होना ही चाहिए। डाउन तो बिल्कुल भी नहीं रखना, और अगर लेवल पे भी हो तो 3 फीट और उसको भर दो, ठीक है। क्योंकि ये रोड हमेशा बनता है, ये रोड डिसमेंटल नहीं होता। जब भी इसको बनाया जाता है इसके ऊपर में लेयरिंग चलती जाती है और धीरे धीरे ये रोड लेवल पे ही आ जाएगा। रोड लेवल से अगर डाउन रहता है ना तो बाहर का जितना बरसात का जो बहुत सारी समस्या है दोस्तों, पानी उनी है वो सब घर में आएगा, सीपेज सीलन हर चीज़ का समस्या होता है। इसलिए घर हमेशा रोड लेवल से 3 फीट ऊपर लेके चलना है। तो मैं इस प्लॉट में ये मान के चल रहा हूँ कि ये रोड लेवल है और जो मेरा फैज़ खान जी हैं उनका जो घर है वो सेम लेवल पे है, ठीक है। तो मैं ये कहूँगा उन्हें कि आपको 3 फीट और उसको भरना होगा, उठाना होगा प्लिंथ लेवल को। तो आपको कितना कॉस्ट आने वाला है देखो, तो यहाँ जो टोटल आ जाएगा दोस्तों वो होगा 2700 CFT। देखो ये भी कैसे करते हैं, ठीक है। टोटल जो आपका square feet होगा यानी कि जो 900 square feet है इंटू कर दो, उसके बाद जितना आपको ऊपर उठना है, जैसे कि मुझे 3 फीट उठना है, इंटू 3 कर दो, देखो 2700 CFT। बहुत इजी प्रोसेस है, प्रोसेस में समझाते जाऊंगा, ठीक है। 2700 CFT लगने वाला है मिट्टी। अभी देखो दोस्तों यहाँ पे रेट समझते हैं। रेट क्या है दोस्तों, 12 रुपया पर CFT, ठीक है। तो टोटल कितना हुआ, टोटल हमें लगने वाला है 2700 CFT, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करते हैं, 2700।
इंटू ट्वेल्व, ठीक है, ये हो गया आपका बत्तीस हज़ार चार सौ, ठीक है। यहाँ पे चौंतीस हज़ार चार सौ लिखा हुआ, मैंने एक हज़ार एक्स्ट्रा यहाँ पे ऐड कर लिया है। जब आप कॉम्पैक्शन करवाते हो तो बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, तो आप ये लेके चल सकते हो कि आपको एक हज़ार रुपया और लग जाएगा प्रॉपर तरीके से कॉम्पैक्शन करवाने के लिए। नेक्स्ट है दोस्तों आर्किटेक्ट। जैसे मैंने बोला कि आप जब भी घर बनाते हो ना, एक सिविल इंजीनियर को ज़रूर हायर करो। हर एक स्ट्रक्चर के काम में भी आपको हेल्प मिलेगा, एस्टिमेशन में भी हेल्प मिलेगा, एलिवेशन में मिलेगा, प्लान में मिलेगा, हर एक काम में आपको प्रॉपर हेल्प मिलने वाला और प्रॉपर तरीके से आपका काम होगा, ठीक है, एज पर स्पेसिफिकेशन। तो बहुत ज़रूरी होता है कि आज के डेट पे एक आर्किटेक्ट, एक इंजीनियर को आप हायर कीजिए और अच्छे इंजीनियर को ही हायर कीजिए। तो अभी जो रेट है दोस्तों, आप लमसम बारह रुपया पर square feet के हिसाब से एक इंजीनियर से बात कर सकते हैं, जिसमें आपको वो प्लान भी बना के देगा, सेक्शन भी बनाकर देने वाला है फुटिंग के लिए, बीम के लिए, कॉलम के लिए, और साथ साथ आप उसको विजिट भी करा सकते हो। विजिट में क्या होगा कि एक्स्ट्रा वो चार्ज लेते हैं पर विजिट, जिसमें वो चार सौ रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये उनका रहता है, ठीक है। तो आप देख सकते हो उसको, ये आपका थोड़ा बहुत रेट ऊपर नीचे हो सकता है डिपेंडिंग अपॉन कि आप किस तरीके के आर्किटेक्ट को हायर कर रहे हैं। ऐसे अगर आप ठीक ठाक इंजीनियर को हायर करते हैं तो बारह रुपये भी आप उसको पर स्क्वायर फीट, square feet के हिसाब से प्रोवाइड कर रहे हो तो वो सफिशिएंट होता है, ठीक है। तो पर square feet आपको बारह रुपये देना, तो टोटल कितना बन जाएगा, ठीक है, तो बारह इंटू, अभी देखो जैसे मैंने बोला ना कि ये आ, मैं जी प्लस वन के लिए बात कर रहा हूँ, नीचे का ग्राउंड फ्लोर भी और ऊपर का भी फ्लोर भी, ठीक है। तो इंजीनियर वो दोनों के बिल्डअप एरिया के हिसाब से आपसे रेट करने वाला है। तो टोटल अब बिल्डअप एरिया कितना हो जाएगा, नीचे का नौ सौ प्लस ऊपर का नौ सौ, ये हो जाएगा दोस्तों अट्ठारह सौ square feet. बिल्डअप एरिया कितना हो गया हमारा, अट्ठारह सौ square feet, नीचे का भी छत और ऊपर के भी छत। तो यहाँ पे मैं मेंशन भी कर देता हूँ, ठीक है, तब क्लैरिटी मिलेगा, वरना समझ में नहीं आएगा कैलकुलेशन हो कैसे रहा है, ठीक है। अठारह सौ square feet, तो अब हमें बारह को कितने गुना करना होगा, अट्ठारह से, क्योंकि हमें दोनों का चाहिए होगा अट्ठारह सौ। तो ये देखो इक्कीस हज़ार छः सौ, मैं इक्कीस हज़ार ही यहाँ पे कंसिडर कर रहा हूँ, ठीक है, इक्कीस हज़ार रुपया। उसके बाद दोस्तों लेबर रेट, तो जितना भी स्ट्रक्चर का जो काम करवाओगे इंक्लूडिंग इसमें प्लास्टर, बाकी जो फिनिशिंग का काम है उसमें अलग से लेबर रेट बताने वाला हूँ। स्ट्रक्चर का काम, जो फ्रेम स्ट्रक्चर आप खड़ा करोगे, जिसमें आपका ब्रिक वर्क करवाना हो गया, उसके बाद आपका कॉलम है, फुटिंग है, स्लैब है, ठीक है, उसकी कास्टिंग है, कॉन्क्रीट पोरिंग करोगे सब में, उसके मतलब जितना भी स्ट्रक्चर के काम के लिए इंक्लूडिंग द प्लास्टर वर्क, उसमें लेबर रेट आपको क्या पड़ेगा, उस रेट के हिसाब से आपको टोटल खर्च क्या पड़ने वाला है for eighteen hundred square feet, ठीक है। तो देख लेते हैं रेट है दोस्तों ढाई सौ रुपया पर square feet, two hundred fifty rupees per square feet maximum rate में मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। आप इससे थोड़ा कम भी करा सकते हो डिपेंडिंग अपॉन कि आप कितना आपके पास वहाँ पे कितना सस्ता लेबर है। ढाई सौ इंटू टोटल square feet है दोस्तों अठारह सौ, तो ये हो जाता तो चार लाख पचास हज़ार रुपया आपके लेबर कॉस्ट में जाना है। घर बनाते वक्त होता क्या ना तो सेवेंटी फाइव परसेंट जब भी रेट एनालिसिस करोगे ना तो ये याद रखना पचहत्तर परसेंट आपका जो कॉस्ट जाता है वो आपके मटेरियल में जाता है और 25 परसेंट जो रेस्ट होता है ना वो आपका लेबर कॉस्ट होता है, ठीक है। तो साढ़े चार लाख रुपए चला जाएगा आपका लेबर में, ठीक है, जिसमें आपका प्लास्टर वर्क है। बाकी सारे चीज़ों के लिए जैसे टाइल लगाना, गेट लगाना, डोर विंडो लगाना, उसके लिए अलग से मैं दिखा दूंगा किस तरीके से होता है। इसमें से आपका फ्रेम स्ट्रक्चर और आपका जो प्लास्टर वर्क है वो इंक्लूड है, ठीक है। अब आते हैं हमारा जो कंस्ट्रक्शन मटेरियल है, ठीक है। तो सबसे पहले सीमेंट। तो सीमेंट कैसे निकालोगे, कितना कंजप्शन होने वाला है, तो हर एक square feet में जो भी आपका बिल्डअप एरिया है ना उसमें 0.39 के हिसाब से सीमेंट बैग कंज्यूम होता है, ठीक है। ये थंब रूल से आप कितना भी square feet होगा आप उस पर अंदाज़ा लगा सकते हो। बीम, कॉलम, स्लैब कास्टिंग, उसके बाद फ्लोरिंग, उसके बाद फिर आपका फ्लोरिंग मतलब कि नीचे का जो सिर्फ आप फर्श ढालते हो, और फिर उसके बाद जो प्लास्टर का है वो सारा चीज़ पे इंक्लूड है, ठीक है। तो 0.39 पर square feet के हिसाब से, मतलब फिनिशिंग तक जितना सीमेंट बैग का जरूरत पड़ेगा ना, ये सारा चीज़ इसमें इंक्लूड है, ठीक है। तो 0.39 पर square feet है। टोटल square feet कितना हो गया दोस्तों, 1800, क्योंकि नीचे और ऊपर मतलब ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर दोनों को लिए हम लोगों को कैलकुलेट करना है, तो इंटू 1800 तो 702 बैग, ठीक है, इतना लगने वाला है। अभी जो रेट है दोस्तों, मैंने बोला कि आप दो सौ एटी रुपीज़ से चालू करोगे ना, ये बहुत वेरिएशन है, 320, 340, 60, 400, 410, ठीक है, बहुत वेरिएशन है दोस्तों। लेकिन 380 रुपीज़ से लेकर 420 तक में जो सीमेंट आते हैं ना, उसके जो ब्रांड्स वाले सीमेंट है ना, उसकी क्वालिटी ज़्यादा डिसेंट होती है, ठीक है, जिसमें आपका एफ टू आर इंक्लूड है। आप कॉन्क्रीटो में जा सकते हो, आप ए सी सी में जा सकते हो, आप लफाज में जा सकते हो, किसी में भी जाओ कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन रेट आपको 380 420 के बीच में मिलेगा। मैं यहाँ पे 400 पकड़ लेता हूँ, ठीक है। तो देखते हैं एक बैग का दाम 400 है, टोटल कितना पड़ने वाला है सीमेंट बैग में, तो 702 टोटल चाहिए था इंटू फोर हंड्रेड। देखो दोस्तों दो लाख अस्सी हज़ार आठ सौ, दो लाख अस्सी हज़ार आठ सौ ये सीमेंट पे जाएगा। उसके बाद आपको चाहिए होगा दोस्तों रिवर सैंड, ठीक है, बालू जिसको आप बोलते हो। तो देखो रिवर सैंड, रिवर सैंड का भी आप क्वांटिटी थंब रूल के हिसाब से लगा सकते हो, ठीक है। कैसे निकालोगे, 1.2 सी एफ टी बालू कंज्यूम होता है हर एक square feet में, ठीक है। तो टोटल square feet कितना था, 1800, एक सी एफ टी में कितना कंज्यूम हो रहा, 1.2 इंटू वन पॉइंट वन पॉइंट टू, ये देखो 2107 सी एफ टी, 2107 सी एफ टी आपका कंज्यूम हो जाएगा। 1800 square feet का आपका घर बन रहा है, नीचे ऊपर दोनों, क्योंकि है तो 900 square feet का, लेकिन नीचे भी है और ऊपर भी है, ठीक है। अभी देखो रेट क्या चल रहा है, ये चल रहा है अस्सी रुपया पर सी एफ टी झारखंड में, ठीक है। बिहार में और थोड़ा ज़्यादा है और कहीं सस्ता भी हो सकता है, डिपेंडिंग अपॉन आपको पता करना है कि आपके एरिया में, इसमें बहुत एरिया वाइज ना इसका रेट बहुत ज़्यादा अप डाउन होता है, पंद्रह बीस रुपये का फ़र्क होता है, ठीक है। तो आपको पता करना है कि आपके एरिया में कितना मिल रहा है, उसके हिसाब से आप फिर अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपको कितना कॉस्ट पड़ने वाला है। मैं क्वांटिटी आपको एग्जैक्ट बता दे रहा हूँ, ठीक है। हमारे एरिया में झारखंड में रहता हूँ, हजारीबाग से बिलोंग करता है, वहाँ पे अस्सी रुपया पर सी एफ टी के हिसाब से अभी आज के डेट पे मिल रहा है, ठीक है। तो टोटल कितना हो जाएगा, मुझे चाहिए दो हज़ार एक सौ साठ सी एफ टी, एक सी एफ टी पे मुझे पड़ रहा है अस्सी रुपया, टोटल कितना हो जाएगा इंटू एटी, एक लाख बहत्तर हज़ार आठ सौ, एक लाख बहत्तर हज़ार आठ सौ जाएगा मेरा सैंड में। उसके बाद दोस्तों एग्रीगेट यानी कि गिट्टी, तो गिट्टी का भी आप थंब रूल से क्वांटिटी निकाल सकते हैं। हर एक सीएफटी में दोस्तों वन पॉइंट, हर square feet में दोस्तों 1.35 सीएफटी के हिसाब से गिट्टी कंज्यूम होता है, एग्रीगेट कंज्यूम होता है। तो टोटल कितना हो जाएगा, देखो टोटल कितना है 2430 सीएफटी। कैसे निकला देख लो, 1.35 इंटू हमारा बिल्डअप एरिया कितना है 900 square feet नीचे 900 square feet ऊपर, तो टोटल हो गया 1800 square feet इंटू 1800। ये देखो 2430, 2430 CFT, ठीक है, इतना कंज्यूम हो गया। रेट है दोस्तों एक, एक सौ दस रुपया पर CFT, ठीक है। तो टोटल कितना हो जाएगा, तो टोटल हम लोग का चाहिए था 2430 CFT, एक CFT का 110 के हिसाब से मिल रहा है, टोटल हो जाएगा इंटू 110, तो ये हो गया दोस्तों दो लाख, two lakh sixty seven thousand three hundred, ठीक है। ये किसमें जाएगा, एग्रीगेट। अभी स्टील, ठीक है दोस्तों, सरिया, सरिया कहाँ कहाँ यूज़ करोगे, फुटिंग में यूज़ होगा, कॉलम में भी यूज़ होगा, बीम में यूज़ होगा, स्लैब में यूज़ होगा, ठीक है, और भी कहीं कहीं छोटे छोटे पार्ट्स में यूज़ होता है, जैसे कि आप जब विंडो वगैरह बनाओगे उसका जो छज्जा निकालोगे, शेड निकालोगे, वहाँ पर भी लगता है, ठीक है। तो ओवरऑल देखो क्या है कि फर्स्ट ग्राउंड फ्लोर में जब आप स्टील रीइंफोर्समेंट निकालते हो ना, तब उसको कैलकुलेट करने का तरीका है कि एक square feet में 4.5 केजी के हिसाब से स्टील कंज्यूम होता है हर एक square feet में, ये ग्राउंड फ्लोर के लिए। उसके बाद अगर आप उसके ऊपर का फ्लोर बनाते हो, जैसे कि फर्स्ट फ्लोर अगर आप बना रहे हो, तो वहां पे एक square feet में 2.5 केजी के हिसाब से स्टील कंज्यूम होता है। ग्राउंड फ्लोर में ज़्यादा क्यों लगता है ना, क्योंकि ग्राउंड फ्लोर में आपका नीचे का जो आप 5 फीट नीचे जा रहे हो, ये जो 5 फीट नीचे गए उसमें जो कॉलम है उसमें स्टील एक्स्ट्रा लगा, जो कि आपको फर्स्ट फ्लोर में तो इसका मतलब जो फुटिंग होगा तो वो एक ही ग्राउंड फ्लोर में होगा, उसी से आपका कॉलम ऊपर उठता चला जाएगा। तो एक तो जितना कॉलम होगा उसमें जो 5 फीट आप नीचे जाओगे तो 5 फीट का जो आप कॉलम बना रहे हो उसमें जितना स्टील प्रोवाइड कर रहे हो वो आपका सिर्फ नीचे ही रहने वाला है। उसके बाद आपकी फुटिंग में जो एक्स्ट्रा स्टील जाता है उसके बाद ऊपर नहीं जाने वाला है वो चीज़। उसके बाद फिर आप जो नीचे प्लिंथ बीम में जो प्लिंथ बीम बांधते हो या फिर अगर टाई बीम बांधते हो तो उसमें भी एक्स्ट्रा रीइंफोर्समेंट रहता है जो ऊपर नहीं जाता है। बाकी जिस तरीके से आप नीचे रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड करोगे वैसे ही सेम टू सेम ऊपर रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड हो जाता है। इसलिए दोस्तों ग्राउंड फ्लोर में का जब भी आपको निकालना होगा तो आप 4.5 केजी पर square feet के हिसाब से निकाल सकते हो, और जब फर्स्ट फ्लोर के लिए निकालोगे दोस्तों तो वो होता है 2.5 केजी पर square feet. अभी देखो कैसे, मैंने यहाँ पे सिर्फ यहाँ ग्राउंड फ्लोर के लिए मेंशन किया है 4.5 केजी, ठीक है। ये देखो मैंने कैसे कैलकुलेट किया। तो सबसे पहले मैं ग्राउंड फ्लोर के लिए निकालता हूँ, तो ग्राउंड फ्लोर के लिए मैंने बोला 4.5। अभी ग्राउंड फ्लोर का मेरा कितना है बिल्डअप एरिया, 900 square feet इंटू 900, तो ये हो गया दोस्तों 4050 केजी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे 6300 केजी है वो इसलिए क्योंकि अभी मेरे को ऊपर का भी निकालना होगा, ऊपर वाले फ्लोर में कितना लगेगा और दोनों को ऐड करना होगा, ठीक है। अभी मैं ऊपर के फ्लोर का निकाल देता हूँ। ऊपर जैसे मैंने बोला कि 2.5 केजी के हिसाब से लगेगा, ठीक है, तो 2.5 केजी पर square feet है, तो टोटल square feet कितना, ऊपर भी 900 है, तो ये हो गया दोस्तों दो हज़ार दो सौ पचास, दो हज़ार दो सौ पचास के जी। अभी दोनों को जोड़ देते हैं, देखो जोड़ने के बाद कितना होगा, 6300 के जी, ठीक है। ये टोटल मेरा कंज्यूम हो जाएगा नीचे और ऊपर मिलाकर। अभी देखो रेट जो चल रहा है वो पचहत्तर रुपये चल रहा है, पहले थोड़ा सस्ता में हो गया था, पैंसठ था, साठ था, लेकिन अभी महंगा हो गया, सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर के जी। तो आपको टोटल कितना पड़ जाएगा, तो इंटू सेवेंटी फाइव कर दो, सिंपल है। देखो चार लाख बहत्तर हज़ार, स्टील में सबसे ज़्यादा मोटा पैसा घुसता है दोस्तों, तो चार लाख बहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये आपके चला जाएगा स्टील में, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं ब्रिक, ठीक है, ईटा, लाल ईटा की मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ, यानी कि रेड ब्रिक। तो ब्रिक आप पार्टीशन वॉल, कंपाउंड वॉल जो प्रोवाइड करोगे उसमें आपको ब्रिक वर्क करवाना होगा। तो ब्रिक वर्क जो पर square feet में जितना बिल्डअप एरिया होगा ना, उसके पर square feet के हिसाब से बाईस ब्रिक कंज्यूम होता है, ठीक है। तो देखो टोटल हमारा जो बिल्डअप एरिया है वो अठारह सौ है, ठीक है। हर एक बिल्डअप एरिया में एक में क्या होगा आपका बाईस सौ लगेगा, तो टोटल कितना हो जाएगा, तो बाईस सौ इंटू अठारह सौ, देखो thirty nine thousand six hundred total brick consume होने वाला है ऑन एन एवरेज, ठीक है। थोड़ा बहुत ज़्यादा और कम हो सकता है। तो रेट जो चल रहा है दोस्तों वो नौ रुपये चल रहा है, ठीक है। हजारीबाग में ये सात भी है, आठ भी है और नौ तक, दस तक गया हुआ, तो एवरेज में नौ पकड़ दे रहा हूँ। नौ रुपया में आपको फर्स्ट क्लास ब्रिक मिल जाएगा। अगर आप और नीचे जाते हो सेकंड क्लास में तो आपको छः रुपये से लेकर सात रुपये मिलता है, या फिर अगर आप फ्लाई ऐश ब्रिक भी लेते हो तो वो भी आपको छः रुपये से लेकर सात रुपये पर ब्रिक ब्रिक के हिसाब से ले सकते हो आप, ठीक है। लेकिन अगर आप लाल ईटा ले रहे हो सेकंड क्लास लेने से बेटर है कि आप फर्स्ट क्लास ही लो, जो कि आपको नौ रुपया पड़ने वाला है, ठीक है। तो टोटल कितना हम लोग को कंज्यूम होने वाला है, thirty nine thousand six hundred. Rate क्या चल रहा है, एक ईटे का नौ रुपया चल रहा है, तो टोटल रेट, टोटल कॉस्ट कितना हो जाएगा, देखो तीन लाख छप्पन हजार चार सौ रुपया, ठीक है। ये आपके ब्रिक में जाने वाला है। उसके बाद ब्रिक वर्क कंप्लीट हो गया। अब जो हम लोग फ्लोर में जो टाइल देते हैं, पूरे घर में जो फ्लोर में जो टाइल होगा ना, वो टाइल लगोगा उसका कितना लगेगा, तो हम लोग को सब चीज़ों में ना एरिया जानना पड़ता है, ठीक है। पर square feet के हिसाब से हम लोग को ये पता करना होता है कितना कंज्यूम होगा। ये सब थंब रूल, ये सब एक्सपीरियंस पे बेस्ड है, आप इसको नोट डाउन कर सकते हो। ये आपके पास रहेगा, ये आपके पास रहेगा तो पूरा कैलकुलेशन बहुत इजीली कर सकते हो, ठीक है। तो जो टाइल का जो लगने का जो दर होता है ना दोस्तों, वो बिल्डअप एरिया के हिसाब से 0.75 square feet के हिसाब से आपका टाइल लगता है। पर square feet में 0.75 square feet. टाइल आप खरीदने जाओगे ना, आप square feet में बात करोगे, ठीक है। जैसे कि एक आपका होता है टाइल दो फीट बाई दो फीट, ठीक है, तो उसका कितना हो जाएगा square feet, दोनों को गुना कर दो, वो हो जाता है चार square feet. उसके बाद आपका एक टाइल का साइज आता है दोस्तों चार फीट बाई चार फीट, तो वो होता है सोलह square feet. देखो टाइल आप जब खरीदने जाओगे ना, वो square feet में आपसे बात करके, एक दो पीस करके बात नहीं होता, square feet में बात होता है कि आपको कितने square feet में लगाना है तो कितना square feet आपको चाहिए होगा, उसके हिसाब से वो नंबर ऑफ पेटी रहता है, उस पर पता रहता है एक पेटी में इतना रहने वाला तो एक इतना square feet है, तो आप एक पेटी का अगर मान लेके जाते हो तो आपको इतना square feet का काम बन जाएगा, ठीक है। तो टाइल 0.75 लगता है, तो टोटल जो हमारा बिल्डअप एरिया उसके हिसाब से कैलकुलेट करते हैं 0.75, टोटल कंज्यूप्शन कितना लगने वाला है इंटू 1800, नीचे भी लगा रहोगे ऊपर भी लगाओगे तो वो हो जाता है 1350 square feet, ठीक है। रेट चल रहा है दोस्तों ninety five rupees, labour plus material, labour work मतलब उसको फिक्स करने का भी और जो मटेरियल जो टाइल लेकर आओगे वो भी इंक्लूड है, तो कितना पड़ जाएगा आपको, तेरह सौ पचास इंटू नाइन्टी फाइव, देखो एक लाख अट्ठाईस हज़ार दो सौ पचास रुपये, ठीक है। ये आपका चला जाएगा टाइल के काम में। उसके बाद बात है दोस्तों किचन में जो ग्रेनाइट पुट करवाते हो, ठीक, ग्रेनाइट लगवाते हो, तो वो ग्रेनाइट लगाने का तरीका होता है, ठीक है, उसको प्लेटफॉर्म लैंडिंग जो बोलते हो ना, वो सबसे पहले तो एल शेप में लगाया जाता है इस तरीके से। और ये जो लैंडिंग का जो चौड़ाई होता है ना, वो दो फीट, दो फीट सफिशिएंट होता है काम करने से। ज़्यादा दे दोगे तो देखो किचन में स्पेस कम रखते हैं हम लोग, ठीक है, उसी तरीके से किचन के स्पेस को डिजाइन किया जाता है। दो फीट हम आराम से काम कर सकते हो, तीन फीट बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है, ठीक है, वो अच्छा भी नहीं लगता उस पर काम करने में, एक्चुअली देखा जाए तो दिक्कत हो जाए क्योंकि बहुत ज़्यादा डिस्टेंस हो जाता है। तो दो फीट सफिशियंट है ओवरऑल, ठीक है। ये कुछ इस तरीके से बनता है एल शेप में, और ये दो फीट रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो जो थंब रूल है ना, तो हर एक अगर आप दो किचन बनाते हो, एक किचन बनाते हो ना, तो उसमें क्या होता है आपको थर्टी फाइव square feet लग जाता है ग्रेनाइट, थर्टी फाइव, ठीक है। तो मैं यही मान के चल रहा हूँ दोस्तों कि मैं नीचे भी जो फैज़ भाई है, आप ये समझ लो कि मैं यहाँ पे ये सोच के चल रहा हूँ कि मुझे नीचे भी एक किचन प्रोवाइड करना है और ऊपर वाले फ्लोर में भी एक किचन मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ। अगर आप ऊपर वाले फ्लोर में आपको एक भी किचन प्रोवाइड नहीं करना है तो आप इसको आधा कर सकते हो, सेवेंटी है तो ये थर्टी फाइव हो जाएगा। बहरहाल मैं लेके चल रहा हूँ कि मैं दो किचन प्रोवाइड करना है तो एक किचन में थर्टी फाइव कंज्यूम होता है, तो दोनों को एडअप कर देते हैं तो सेवेंटी हो जाता है। अभी जो रेट है दोस्तों लेबर प्लस मटेरियल वो एक सौ बीस रुपया, ठीक है। तो देखो मेरे को कितना टोटल पड़ेगा, सत्तर इंटू वन ट्वेंटी, ये हो जाता है आठ हज़ार चार सौ रुपये। उसके बाद सॉरी ये आपका सिर्फ मटेरियल था इसमें, ठीक है, इसमें लेबर वर्क इंक्लूड नहीं था। अब इसको इंस्टॉल करवाओगे ना तो इंस्टॉल कराने में अलग से आपको दो हज़ार रुपये चलेगा। अगर आप एक ही करवा रहे हो तो आपको एक हज़ार लगने वाला है, अगर आप दो करवा रहे हो नीचे और ऊपर दोनों करवा रहे हो तो फिर आपको दो हज़ार लगने वाला है। तो उसको भी ऐड कर लेते हैं, देखते हैं कितना होता है टोटल। ये हो जाएगा दोस्तों दस हज़ार चार सौ रुपये में दो किचन में आप किचन ग्रेनाइट पुट कर सकते हो, लगवा सकते हो। नेक्स्ट है दोस्तों बाथरूम टाइल्स, ठीक है। तो बाथरूम टाइल्स में जो एरिया होता है ना, वो देखो कैसे उसको पता करते हैं कितना आपका square feet कंज्यूम होता है टाइल। तो आप जब भी तीन अगर टाइल, तीन अगर टॉयलेट अगर बनाते हो, जैसे कि दो आपका अटैच हो गया रूम में और एक आपका कॉमन रहता है दोस्तों, तो वहाँ पे 150 square feet के हिसाब से कंजप्शन होता है, ठीक है, डेढ़ सौ square feet तीन, ठीक है। अभी क्या है, तीन में भी ये याद रखना कि इसका डायमेंशन कितना, अगर बहुत बड़ा बना दोगे तो ये घट जाएगा। इसका जो डायमेंशन रहेगा दोस्तों वो चार फीट बाई छः फीट का ही रहेगा, ठीक है। अगर इसको बड़ा करवाना है तो ये बढ़ सकता है, मतलब ये कुछ इस, ऐसा होगा, ठीक है। ये बाथरूम का चार फीट इसकी चौड़ाई होगी और सिक्स फीट इसकी लंबाई होगी, ठीक है। तो अगर तीन रहता है तो डेढ़ सौ, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये तीन सौ है। तीन सौ इसलिए कि तीन वॉशरूम नीचे रहने वाला है और तीन वॉशरूम उसी तरीके से ऊपर रहेगा। दो आपका अटैच रहेगा आपके रूम पे और एक आपका जो रहेगा वो कॉमन पर्पस के लिए रहेगा, कॉमनली यूज़ करने के लिए रहने वाला है। अब देख लेते हैं दोस्तों कि कितना आपको टोटल इसमें खर्च पड़ने वाला है। तो रेट है दोस्तों eighty five rupees per square feet और जो टोटल है वो है हम लोग को जो रिक्वायरमेंट है वो थ्री हंड्रेड है, तो कितना हो जाएगा three hundred into eighty five, ये हो जाएगा दोस्तों पच्चीस हज़ार पाँच सौ, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो बाईस हज़ार पाँच सौ, यानी कि यहाँ पे थोड़ा सा मिस हो गया दोस्तों, कोई बात नहीं, मेक it five. तो ये हो गया आपका पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये चला जाएगा आपके टाइल फिक्सिंग में वॉशरूम में। थंब रूल मैंने बता दी किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं। उसके बाद है दोस्तों स्टेयरकेस में टाइल लगाते हो जिसमें आपका पॉर्च एरिया इंक्लूड है। अगर आपका पॉर्च एरिया नहीं है तो आप इसको एक्सक्लूड कर सकते हो, ठीक है। हंड्रेड square feet ईजिली आपका वहां से खत्म हो जाएगा। तो स्टेयरकेस में अगर टाइल लगाते हो स्टेयरकेस के एरिया में तो लगभग आपको तीन सौ square feet पड़ने वाला है। फिर मैं बताता हूँ कि इसमें ये तीन सौ square feet इस तरीके से पड़ रहा है क्योंकि मैंने ये कंसिडर किया है कि नीचे से स्टेयरकेस सीधा ऊपर तक जाने वाला है, यानी कि जी प्लस वन, मतलब नीचे से आप स्टेयरकेस से चालू किए, आप फर्स्ट फ्लोर में पहुंचे, फिर फर्स्ट फ्लोर से आप सेकंड फ्लोर का जो छत आप फिर बनाओगे इस पर घर नहीं बनने वाला वहां तक, मतलब कि दो कंबाइंड स्टेयरकेस है इसमें, ठीक है। तो टोटल उसमें कितना लग जाएगा दोस्तों, three hundred square feet. Rate है दोस्तों ninety five rupees per square feet के हिसाब से आपको रेट लगने वाला लेबर प्लस मटेरियल। तो टोटल कितना हो जाएगा, तीन सौ इंटू नाइन्टी फाइव, ये होता है दोस्तों अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ, अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ रुपये चला जाएगा टाइल्स लगाते हो अगर स्टेयरकेस में। उसके बाद है दोस्तों स्टेयरकेस में जो रेलिंग लगता है, ठीक है, वो आपको 120 रनिंग फीट रनिंग लेंथ में रहेगा, ठीक है। जिस तरीके से आपका स्टेयरकेस घूम रहा होगा उस हिसाब से आपको खाली रनिंग लेंथ में इसको कंसिडर करना है, तो एक सौ बीस रुपया रनिंग फीट के हिसाब से कंज्यूम होगा। अभी देखो इसमें क्या है ना कि सिर्फ अगर नीचे लगाते हो, इसमें जी प्लस वन के लिए इंक्लूड है, मतलब दोनों जो कंबाइंड स्टेयर ऊपर तक जाने वाले हैं दोनों इंक्लूड है। ऐसे आपको लग रहा है वो सिक्सटी प्लस ऊपर भी सिक्सटी, वो एक सौ बीस हो गया, ठीक है। रेट है दोस्तों साढ़े चार सौ रुपया पर रनिंग फीट, तो टोटल कितना हो जाएगा, साढ़े चार सौ इंटू एक सौ बीस, चौवन हज़ार रुपया स्टेयरकेस में अगर अच्छे क्वालिटी की रेलिंग लगाते हो तो, ठीक है, फिफ्टी फोर थाउजेंड। अब बात करते हैं दोस्तों पेंटिंग, ठीक है, घर में पेंट करवाना है तो पेंटिंग के लिए जो क्वांटिटी कंजप्शन निकालने का जो थंब रूल है ना वो है कि ज़ीरो पॉइंट फाइव लीटर कंज्यूम होता है हर एक square feet पर, ठीक है। तो टोटल square feet कितना है अभी देखना हो कितना लीटर कंज्यूम होगा ना, तो ज़ीरो पॉइंट वन फोर और इंटू अठारह सौ, ऊपर नीचे दोनों पेंट करवाओगे तो हो जाता है to fifty to litre consume होगा। रेट आप जान रहे हो, देखो दोस्तों यहाँ पे मैंने तीन सौ लिया है, ठीक है। ये और महंगा भी आता है और थोड़ा और सस्ता भी आता है। सस्ता भी लोगे तो रंग फेड कर जाएगा, क्वालिटी अच्छी नहीं रहेगी, और महंगा जाओगे तो भाई डिफरेंट डिफरेंट टेक्सचर के आते हैं। बट तीन सौ रुपया भी आपको पसंद आने वाला पेंट है, ठीक है, रंग नहीं जाने वाला, अच्छे क्वालिटी का आता है। बाकी आप देख सकते हो, अपना देख लेना कि आप और अगर महंगा लेने जा रहे हो तो आपको सिर्फ उससे रेट से मल्टीप्लाई कर देना है, क्वान्टिटी उतना ही रहने वाला, कंजप्शन उतना ही रहेगा। तो टू फिफ्टी लगेगा, मैं मान के चलूँगी पर लीटर मेरे को तीन सौ वाला मैं उठाने वाला हूँ, तो टोटल हो जाएगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। ये किस में जाएगा, पेंट में। उसके बाद ये आपका सिर्फ मटेरियल है, ठीक है, जो पेंट लाओगे। उसके बाद इसको पेंट कराने के लिए आपको लेबर भी चाहिए होगा, ठीक है, तो वो कॉस्ट पड़ता है दोस्तों अठारह रुपया पर square feet. तो टोटल कितना हो जाएगा, अठारह इंटू अठारह सौ, ये बत्तीस हज़ार चार सौ रुपया, ठीक है। मतलब टोटल हो जाएगा अगर आप पेंट करवाते हो लेबर प्लस मटेरियल एक लाख आठ हज़ार रुपया, एक लाख आठ हज़ार रुपया आपका टोटल चला जाएगा material plus labour for painting work. Next दोस्तों वॉल पुट्टी, ठीक है, इसमें मटेरियल और लेबर दोनों इंक्लूड करके मैं बताता हूँ। सबसे पहले जो कंजप्शन रेट होगा ना वो 5.2 square feet पर square feet जो बिल्डअप एरिया होगा उसके हिसाब से कंज्यूम होगा। तो 5.2 है, टोटल कितना है इंटू अठारह सौ, तो ये हो जाता है नौ हज़ार तीन सौ सात square feet, ये कंजप्शन रेट है। अब जो रेट चल रहा है लेबर प्लस मटेरियल वो चल रहा है दस रुपये पर square feet, ठीक है। देखो बिल्डअप एरिया में ना ये जो square feet में आप देख रहे हो ना, देखो हम लोगों को ये समझना होता है, देखो बिल्डअप एरिया ये ऊपर का छत है, सिंपल, ठीक है। तो अब जब आप छत के हिसाब से देखो तो खाली ये और ये मल्टीप्लाई हुआ, लेकिन अगर आप रूम के हिसाब से देखोगे तो यहाँ एक दीवार होगा, यहाँ एक दीवार होगा, यहाँ एक दीवार होगा, यहाँ एक दीवार होगा, ठीक है। उसके बाद इसमें विंडो होंगे, उसको हम लोग को डिडक्ट करना होगा। विंडो में नहीं होगा आपका वॉल पुट्टी या फिर पेंट। यहाँ पे अगर डोर है तो डोर का डिडक्शन होगा, गए ना यहाँ पे विंडो है तो वो डिडक्शन होगा, ठीक है। उसका सीलिंग में होगा। तो देखो बहुत काम होता है, इसलिए होता है क्या ना कि हम लोग बिल्डअप एरिया के हिसाब से, ये बिल्डअप एरिया के हिसाब से हम लोग ये देखते हैं कि हम लोग को कितना जगहों पे करना होगा, कितने square feet एरिया में करना होगा। ये ये बता रहा फाइव पॉइंट टू square feet, ठीक है। मतलब हर एक बिल्डअप एरिया का हर एक square feet में आपको 5.2 square feet के एरिया में क्या करवाना होगा, आपको पेंट करवाना होगा, ठीक है। सिर्फ आप ये से ऊपर मत समझना वरना कंफ्यूज होंगे क्या बोल रहे हो आप, ठीक है। आपको ये समझना होगा कि नीचे चार वॉल हैं, अगर ये आप ऐसे कंसिडर कर रहे हो ना तो आपको समझना होगा कि अगर मैं ऐसे एक square feet बोल रहा हूँ तो नीचे का दीवार भी इंक्लूड हो रहा है, इस साइड का दीवार इंक्लूड हो रहा है, उसके बाद ऊपर का सीलिंग भी इंक्लूड हो रहा है, ये मेरे कहने का मतलब है, ठीक है। तो टोटल फाइव पॉइंट टू है, टोटल हो गया नौ हज़ार तीन सौ साठ। रेट है दोस्तों दस रुपये, मल्टीप्लाई कर दो into ten, total rate cost निकल जाएगा। ये हो गया ninety three thousand six hundred rupees. Wall putty ऊपर के लिए भी और फर्स्ट फ्लोर के लिए भी, सॉरी ग्राउंड फ्लोर के लिए भी और फर्स्ट फ्लोर के लिए भी। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों मेन गेट। तो मेन गेट तो एक ही होगा नीचे, ठीक है। तो मेन गेट का सबसे पहले डायमेंशन समझ लो कितने का लगाना है, आप और बड़ा भी लगा सकते हो। मैं एवरेज लेके चल रहा हूँ सात फीट बाई छः फीट, ठीक है। इतने में भी आपका मेन गेट अच्छा बड़ा सा बन जाता है, जिसमें आप इजीली आप इसके हिसाब से अपनी कार भी पार्क कर सकते हो। छोटा कर दो तो कार पार्क करने में दिक्कत होता है, ठीक है। ये डिसेंट है, ठीक है। बाकी आपको और ज़्यादा बड़ा करना तो आप बड़ा भी ले सकते हो। तो ये जो टोटल जो ये सात फीट बाई छः फीट का जो आप गेट बनाओगे ना, उसका जो वेट जो निकल कर आएगा तो दो सौ दो सौ चालीस के जी के आसपास में आ जाएगा। रेट है दोस्तों हंड्रेड रुपीज़ पर के जी, तो कितना हो जाएगा टोटल दो सौ चालीस इंटू हंड्रेड, चौबीस हज़ार। चौबीस हज़ार का सिर्फ गेट आएगा दोस्तों बनकर, ठीक है। उसके बाद इसको आपको इंस्टॉल करवाना होगा तो इंस्टॉलेशन चार्ज दोस्तों पाँच सौ रुपये, ठीक है। अगेन आपको पाँच सौ रुपये और देना होगा इसको इंस्टॉल करवाने के, मतलब एक मिस्त्री लगा के खुद लगना होगा, हेल्प करना होगा थोड़ा, वरना अगर आप एक्स्ट्रा अगर एक लेबर लेके आते हो ना तो आप मोटा मोटी मान के चलो कि आपका टोटल ये छः सौ रुपये और ऐड कर लो या पाँच सौ रुपये और पकड़ लो, मतलब हज़ार रुपये चला जाएगा। अदरवाइज़ अगर थोड़ा हेल्प कर देते हो तो ये पाँच सौ रुपये में भी इंस्टॉल हो जाएगा, बहुत चीज़ नहीं है, मतलब एक एक्स्ट्रा आदमी की ज़रूरत पड़ती है ड्यू टू वेट, क्योंकि वेट ज़्यादा है।
उसके बाद दोस्तों बात करते हैं डोर्स एंड विंडोज़ के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले वुडन डोर की बात करते हैं। यहाँ पे मैं वुडन डोर, ACP और HPL डोर की बात नहीं कर रहा हूँ, वुडन डोर की बात कर रहा हूँ। तो मैं ये मान के चलता हूँ दोस्तों कि नीचे मुझे पाँच डोर प्रोवाइड करने हैं और मेरा पाँच डोर ऊपर रहने वाला रूम में, तो सब कुछ मिलाकर एक एवरेज आप जब ड्राइंग निकलोगे ना तो आप ड्राइंग के हिसाब से देख सकते हो कि आपका कितना डोर निकल कर आ रहा है, आप सिर्फ रेट से मल्टीप्लाई कर देना। मैं यहाँ समझ के चल रहा हूँ कि नौ सौ square feet में मेरे को नीचे पाँच और ऊपर भी 900 square feet होगा तो ऊपर भी मेरे को पाँच लगेगा और दोनों का ऐड करते हैं तो वो दस हो जाता है। तो रेट है दोस्तों सात हज़ार रुपया, ठीक है। हर एक डोर, एक यूनिट का जो दाम है वो सात हज़ार रुपया, ठीक है। इंस्टॉलेशन चार्ज नहीं है, सिर्फ मटेरियल है, ये भी मटेरियल है और ये भी मटेरियल है, इंस्टॉलेशन चार्ज अलग से कर दूंगा। तो सात हज़ार इंटू टोटल कितना है दस, मतलब सत्तर हज़ार रुपया, सत्तर हज़ार डोर फिक्सिंग में चला गया। उसके बाद विंडोज़, विंडोज़ में मान के चल रहा हूँ छः है, ठीक है। और ड्राइंग रूम में भी एक्स्ट्रा विंडोज़ प्रोवाइड है, जहाँ जहाँ स्पेस है विंडोज़ ज़रूर प्रोवाइड करो। और अगर आपको विंडो का डायमेंशन जानना है तो मैं बता देता हूँ कि आप चार फीट बाई चार फीट कर सकते हो या फिर पाँच फीट बाई चार फीट कर सकते हो, ठीक है। पाँच फीट बाई चार फीट बड़ा विंडो हो जाता है। टोटल आपको जो कॉस्ट पड़ेगा ना वो पाँच हज़ार रुपये पड़ेगा, मटीरियल का सिर्फ बात कर रहा हूँ, पर यूनिट पर विंडो। तो टोटल कितना हो जाएगा, पाँच हज़ार इंटू बारह, साठ हज़ार रुपया विंडो में लग जाएगा, ठीक है, सिर्फ मटेरियल। अभी क्या है कि इसको इंस्टॉल करवाना हो दोस्तों, तो इंस्टॉलेशन में क्या है कि आप दोनों में पकड़ सकते हो, जैसे कि यहाँ पे डोर और विंडो, तो दोनों को कंबाइन करके पकड़ सकते हो कि आपको इंस्टॉल करवाने में लमसम बीस हज़ार रुपया चला जाएगा कंप्लीट इंस्टॉल करवाने में, ठीक है। तो मटेरियल का दोस्तों ये हो गया, और इंस्टॉलेशन में अलग से बोल दे रहा हूँ कि बीस हज़ार रुपये चला जाएगा आपका इसको इंस्टॉल करवाने में, लेबर रेट जिसको बोल सकते हो। उसके बाद है दोस्तों वायरिंग, घर में आपको वायरिंग करवाना होगा, इलेक्ट्रिकल वायरिंग जो होगा उसका जो रेट चल रहा है मटेरियल प्लस लेबर, मतलब जितना भी चीज़ होगा सब चीज़ इसमें इंक्लूड होगा, लेबर रेट भी और उसमें जो मटेरियल सबका रखेंगे वो भी इंक्लूड रहने वाले हैं। और इसमें मटेरियल जो होगा ना उसकी क्वालिटी अच्छी रहेगी, आपको ये भी चेक करना है कि कौन सी क्वालिटी का दे रहा है। अगर इसके हिसाब से रेट दे रहा है ना तो ये जो रेट एनालिसिस किया गया हर एक चीज़ ए ग्रेड क्वालिटी की रहने वाली है I S I मार्का के साथ, तो आपको एक चीज़ ध्यान में रखना, ठीक है, ये रेट कम नहीं है। तो हंड्रेड रुपीज़ पर square feet, तो टोटल कितना हो जाएगा, हंड्रेड इंटू बिल्डअप एरिया अठारह सौ, हंड्रेड इंटू अठारह सौ, एक लाख अस्सी हज़ार रुपये चला जाएगा आपका इलेक्ट्रिकल वायरिंग करने के लिए। उसके बाद है दोस्तों प्लम्बिंग का काम, ठीक है, यानी कि जो वाटर की कनेक्टिविटी आप करोगे एंटायर घर में, वो कहते हैं उसको प्लम्बिंग बोलते हैं, प्लम्बिंग वर्क, तो वो क्या पड़ेगा, तो इसमें जो लेबर और मटेरियल का चार्ज है ना वो सौ रुपया पर square feet है, ठीक है। तो टोटल मेरा बिल्डअप एरिया कितना है अठारह सौ, एक square feet में सौ रुपया खर्चा होता है मटेरियल के साथ। और मटेरियल अगेन मैं बोलता हूँ अच्छी क्वालिटी के रहने वाली है I S I marker के साथ, तो आपको उसको चेक करते जाना है। तो हंड्रेड इंटू अठारह सौ कर देते हो तो वो लगता है एक लाख अस्सी हज़ार रुपया चला जाएगा आपका प्लम्बिंग का काम करवाने में। उसके बाद है दोस्तों सेप्टिक टैंक, ठीक है। सबसे पहले तो सेप्टिक टैंक का डायमेंशन क्या रखोगे, अगर आपकी फैमिली बड़ी है दस से बारह है तो उसकी जो सेप्टिक टैंक की जो डायमेंशन रहेगी ना वो इतना रखना है आपको, लेंथ होगी थर्टीन फीट, उसकी जो चौड़ाई होगी वो सात फीट और डेप्थ आप रखो आठ फीट। और तीन खन तो ज़रूर देना दोस्तों, एक ये हो गया, एक ये हो गया और एक तीसरा ये हो जाता है। ये दो में आपका स्लज सॉलिड वेस्ट मटेरियल रहेगा और एक में आपका रहने वाला है सिर्फ जो गंदा पानी है। उसके बाद यहाँ पे आउटलेट पाइप होगा। आउटलेट पाइप से वो अगर आपके घर के सामने, कोशिश करो कि घर के फ्रंट एरिया में ना इस सेप्टिक टैंक को बनाया जाए। इससे क्या होगा कि बगल में अगर रोड से ड्रेन वेरेन पार हो, पार हो रहा होगा तो आप इजीली वहाँ पे पाइप निकाल कर अपने आउटलेट पाइप को उस ड्रेन में कनेक्ट कर सकते हो। ये सारा गंदा पानी आपके बाहर ड्रेन में डिस्चार्ज होएगा। अदरवाइज आपको फिर एक सोक पिट भी बनाना होगा। और ड्रेन किस, सेप्टिक टैंक किस तरीके से बनाते हैं, उसके ड्रॉइंग को कैसे रीड करते हैं, रीइंफोर्समेंट कैसे देना है, अगर आपको नहीं आता तो आप आई बटन पर वीडियो को देख सकते हो। डिटेल में मैंने वीडियो बनाया सेप्टिक टैंक के ड्राइंग रीडिंग के ऊपर में। अदरवाइज की सेप्टिक टैंक मैंने डायमेंशन बता दिया तेरह फीट बाई सात फीट, डेप्थ रहने वाला आठ फीट। तो आप बहुत टाइम तक इसको यूज़ कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम फेस करने को नहीं मिलेगा। और अगर वही अगर आप कम बनाते हो तो भाई आपको दो साल तीन साल में वो भर जाएगा, फिर अगेन आप उसको गाड़ी ला के उसको पूरा खाली करवाना होगा। बहुत टेंशन का काम है ये चीज़। ये थोड़ा सा डेप्थ बढ़ा दो, डायमेंशन बना दो, एक ही बार बनता है, बार बार बनता भी नहीं है। उसके बाद दोस्तों हिडन कॉस्ट, मतलब कुछ कॉस्ट ऐसे जैसे इसमें बाइंडिंग वायर इंक्लूड नहीं है, नेल इंक्लूड नहीं है, बहुत सारे ऐसे ऐसे चीज़ें होते हैं ना जो कंस्ट्रक्शन का जब काम लगवा हुआ है ना तब आपको समझ में आएगा कि कहाँ कहाँ पैसा चला जाता है और पता भी नहीं चलता है। तो हिडन कॉस्ट मैं लेकर चल रहा हूँ कि पचास हज़ार रुपया मेरा हिडन कॉस्ट में चला जाएगा। जो तो सबसे पहले तो टोटल देख लेता है। टोटल हुआ है दोस्तों इकतीस लाख अठारह हज़ार नौ सौ पचास रुपये, जिसमें आपका जो मैंने बीस हज़ार जो एडअप किया आपका इंस्टॉलेशन चार्ज था विंडोज़ और डोर के लिए, और एक हज़ार यहाँ पे रह गया था, ठीक है, जो मैंने कॉम्पैक्शन के लिए एक्स्ट्रा बताया। तो टोटल पहले कर लेते हैं कितना पड़ रहा है इंक्लूडिंग डैट अमाउंट। तो ऐसे तो पड़ा आपको thirty one thirty one lakh eighteen thousand nine hundred fifty plus बीस हज़ार प्लस आपका एक हज़ार एक्स्ट्रा, ये हो गया दोस्तों टोटल इकतीस लाख उनचालीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये, ठीक है। अगर आप 1800 square feet यानी कि जी प्लस वन ऐसे तो ये 900 square feet है, लेकिन जी प्लस वन नीचे ग्राउंड फ्लोर फर्स्ट फ्लोर यानी कि 1800 square feet का घर बनाते हो 2024 में तो आपको ये कॉस्ट पड़ने वाला है, ठीक है। 100 Gaj का घर, 100 Gaj के प्लॉट में जी प्लस वन, ठीक है, आपको समझ में आ रहा होगा। इसको राउंड अप कर लेते हैं दोस्तों। तो अभी जैसे इकतालीस लाख थर्टी नाइन थाउजेंड है, इसको ये बोल दो इकतालीस लाख चालीस हज़ार रुपया लग जाएगा आपका 100 गज का मकान बनाने में, जी प्लस वन, ठीक है। तो होप आपको समझ में आएगा किस तरीके से बहुत मेहनत का काम है, ठीक है। गर्मी लग रहा है बहुत ज़्यादा, बहुत मेहनत लगता है हम लोगों को ये काम करने के लिए। आप लोगों से सिर्फ यही रिक्वेस्ट, फैज़ भाई ने मुझे कमेंट किया ना, मैंने मुझे अप्रिशिएट किया मेरे वर्क को, मुझे बहुत अच्छा लगा और यही अप्रिशिएशन मुझे अच्छा लगता है, ठीक है। मैं ख़ास आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, अदरवाइज़ मैं आज वीडियो नहीं बनाता, बट आपने मुझे बोला है इसलिए मैं आपके लिए ख़ास वीडियो बनाऊँ। अगर आप ये वीडियो देखते हो तो कमेंट करना और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। अदरवाइज़ दोस्तों आप लोगों को ये चीज़ अच्छा लग रहा है, मेरा काम आज पसंद आ रहा है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, अप्रिशिएट कर सकते हैं कमेंट करके, और हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। और आपको, आप लोगों को भी इसी तरीके से अपने घर के लिए आपका जो भी प्लान होगा आप मुझे बताइए, मैं उसके लिए डिटेल एस्टिमेशन बना के आपको दे दूंगा। और आपको प्लान भी चाहिए कैड में टू डी प्लान, तो भी मैं आपको वो भी प्रोवाइड कर सकता हूँ, ठीक है। आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। अदरवाइज प्लीज़ हमें सपोर्ट कीजिए। Thank you.